हेलो एवरीवन, तो उम्मीद है आप इसको रिवाइज़ कर कर आए होंगे। और हर एक सेक्शन से यहाँ पर क्वेश्चन है, Section H में जितना भी पोर्शन है उससे सभी से क्वेश्चन है। तो हंड्रेड क्वेश्चंस, आइए फिर एक घंटे बैठिए और अटेम्प्ट कीजिए। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। फॉर्मेट वही रहेगा, अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा और वोट ज़रूर कर दीजिएगा जो मैं पोल क्रिएट करता हूँ वहाँ पर, है ना। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन से, who is the chairman of N H R C, यानी नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के अध्यक्ष कौन है बताना है आपको। आपका ऑप्शंस ये रहा। और जैसा कि मैं हमेशा पाँच दस सेकंड रुकता हूँ ताकि आपको बार बार वीडियो ना पॉज करना पड़े। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, okay, justice Arun Kumar Mishra, ठीक है। ओके, सेकंड क्वेश्चन बताइए, which film won the N H R C short film competition twenty twenty? Option है आपके, आप पढ़िए आराम से और अपना आंसर नोट डाउन कीजिए, ओके। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, है ना, थलसर भंगसर, ये जो फिल्म है इसी को शॉर्ट फिल्म कंपटीशन में टॉप प्राइज मिला। थर्ड क्वेश्चन है, who is the president of United Nations Human Rights Council? Options है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, Nazhat Shameem Khan. Question number fourth है, who amongst the following is an ex officio member of National Human Rights Commission, है ना, डीम्ड टू बी मेंबर जिनको बोलते हैं, तो इनमें से कौन होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, chief commissioner for persons with disabilities. Okay, the International Convention on the Protection of the Rights of All Migrant Workers and Members of their Families was signed in. Migrant workers से रिलेटेड अभी कोई भी क्वेश्चन जो है आपके लिए इम्पोर्टेंट है, आपको बताना है ये कब साइन किया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ नब्बे में। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स बताइए, which section of the Protection of Human Rights Act nineteen ninety three allows for formation of state human rights commissions? State human rights commissions किस से किस सेक्शन के अंतर्गत बनाए जाते हैं?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, है ना, धारा 21। झारखंड स्टेट जो ह्यूमन राइट्स का कमीशन हो गया या कोई भी इस तरह से आपसे पूछा जा सकता है। Right to life and liberty provision is given in which article of the Universal Declaration of Human Rights? तो Universal Declaration of Human Rights जो है उसके किस आर्टिकल में right to life, liberty and security है, है ना। पूरा मैं बता दे रहा हूँ, लाइफ, लिबर्टी और सिक्योरिटी तीनों का बात किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, article 3। Human rights day कब सेलिब्रेट किया जाता है? Correct answer is option D, 10 दिसंबर को। ओके, कौन सा इनकरेक्टली मैच्ड है आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option B. Okay, National Commission for Scheduled Tribes article 338 A है, है ना, वो 338 बी नहीं, बी है आपका National Commission for Backward Classes. Okay, ये सब ह्यूमन राइट्स सेक्शन में आपको पूछा जा सकता है, पॉलिटी का भी चीज़ है ना। Which article of Indian Constitution provides for reservation of seats in the Lok Sabha for scheduled castes and scheduled tribes? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, article 330। Which of the following is wrongly matched? Again कौन सा गलत, ठीक है, मतलब एक्ट दिया हुआ है और सामने है किस साल वो एक्ट पास हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C. Okay, S Cs and S Ts Prohibition of Atrocities Act 1989 है, 1979 नहीं, ठीक है, बाकी सब ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 बताइए, United Nations Commission on Human Rights was established in. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, 1946 में एस्टेब्लिश किया गया था। World Conference on Human Rights 1993 was held in, ये कहाँ हुआ था मानवाधिकारों पर विश्व सम्मेलन?
तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, वियना में, Vienna Austria. Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights was established in, ये आपको बताना है किस वर्ष ये एस्टेब्लिश किया गया था। तो करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन ए, 1993 में। Okay, freedom in the world report 2021 के अनुसार इंडिया का स्टेटस क्या है? Completely free, free, partly free या नॉट फ्री? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C, partly free category में इसको रखा है ये रिपोर्ट। ओके, चलिए इन्वायरमेंट वाले सेक्शन में अब आते हैं। Which of the following is not a biodiversity hotspot in India? Indo Burma, Sundaland, Western Ghats या ईस्टर्न घाट्स? जो हॉट स्पॉट नहीं है, बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ईस्टर्न घाट्स, है ना। बाकी सब पार्ट है, या तो इंडिया में कम्प्लीटली है या फिर पार्टली लाई करता है, ठीक है। इंडो बर्मा हो गया आपका, जैसे नॉर्दर्न जो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स है, यानी कि अंडमान ग्रुप ऑफ आइलैंड्स जो है वो इंडो बर्मा में आ जाता है। सुंडालैंड में आपका निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स आ, आ जाता है। वेस्टर्न घाट्स तो कम्प्लीटली हो गया हमारे यहाँ, एक्चुअली उसी का एक्सटेंशन जो है थोड़ा सा नीचे भी है सदर्न साइड, और ईस्टर्न घाट्स जो है वो हॉटस्पॉट नहीं है। Man and the biosphere programme has been launched by, ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? इजी है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, यूनेस्को के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 18 बताइए, Nagoya protocol is related to. सबसे ज़्यादा चांसेस होता है इस तरह के क्वेश्चंस का, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, access and benefit sharing of genetic resources. Question number 19 बताइए, बॉन कन्वेंशन किस चीज़ के कंजर्वेशन से, संरक्षण से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B, migratory species of wild animals. C M S इसी को, इसी को बोलते हैं, है ना। लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज किया जाता है?
तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C, W W F, ठीक है, world wide fund for nature. Question number twenty one बताइए, which of the following is incorrectly matched. ये basically wild life protection act के विभिन्न अमेंडमेंट्स से ये सब इंस्टीट्यूशंस का गठन हुआ है। तो आपको बताना है कौन से अमेंडमेंट का बात किया जा रहा है ना, किस साल गठन हुआ है वो नहीं दिया हुआ है, किस अमेंडमेंट से है वो दिया हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D, national tiger conservation authority और wild life crime control bureau जो ऑप्शन सी है, दोनों जो है 2006 अमेंडमेंट से ही स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया है या फिर बना है, ठीक है, ऐसे बोल सकते हैं। सेंट्रल जू अथॉरिटी ऐसे तो उन्नीस सौ बानवे में बना, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में अमेंडमेंट हुआ था डब्ल्यू पी ए का, है ना। और national board for wild life दो हज़ार दो अमेंडमेंट से। Okay, what is India's rank in climate change performance index? Very very important. Climate change performance index में भारत का रैंक बताना है आपको। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, टेंथ रैंक है। Okay, C O P twenty six of U N F triple C in twenty twenty one will be held at, ठीक है, United Nations framework convention on climate change, इसका जो छब्बीसवां मीटिंग होगा इसके पार्टीज़ का, वो कहाँ होने वाला है? ऑप्शन है आपका मैड्रिड, ग्लासगो, नैरोबी या फिर लीमा। तो करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन बी, ग्लासगो, है ना, यूके में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर बताइए, स्टॉकहोम कन्वेंशन किससे संबंधित है? Biodiversity conservation, persistent organic pollutants, combat desertification या फिर माइग्रेटरी बर्ड्स। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B, persistent organic pollutants. What is India's rank in environmental performance index? पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत का रैंक बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, 168। Climate change performance index और इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स दोनों का रैंक इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। India's first dolphin observatory is being established in, कहाँ पर डॉल्फिन ऑब्जर्वेटरी एक बनाया जा रहा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बिहार में, है ना, जहाँ पर डॉल्फिन सेंचुरी है भागलपुर में। ओके, विक्रमशिला डॉल्फिन सेंचुरी जो है वहीं पर ये ऑब्जर्वेटरी बनाया जा रहा है। एक रिसर्च सेंटर भी बनाया जा रहा है वो पटना में, ठीक है। डॉल्फिन रिसर्च सेंटर पूछेगा तो पटना में, ये ऑब्जर्वेटरी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन बताइए, India's first lichen park has been set up in, कहाँ पर पहला लाइकेन पार्क स्थापित किया गया है?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तराखंड में, ठीक है। लाइकेन जो है पोल्यूशन लेवल का एक इंडिकेटर होता है, ज़्यादा पोल्यूशन होगा तो वो नहीं वहाँ पर हो, होता है। Which animal has been declared as ambassador of Chilika lake? आपके ऑप्शंस हैं fishing cat, pangolin, olive ridley turtles या फिर फ्लेमिंगो। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, okay. Fishing cat को जो है एम्बेसडर घोषित किया गया है चिलिका लेक का। देहिंग पटकाई नेशनल पार्क कहाँ स्थित है वो बताना है आपको। इसको बेसिकली नेशनल पार्क बना दिया गया है, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था, ठीक है। तो ये करंट अफेयर्स है। तो करेक्ट आंसर होगा इसका असम, असम में है ये। Which of the following has recently been included in the world network of biosphere reserves under Man and Biosphere Programme? तो मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के तहत world network of biosphere reserve में इसको शामिल कर लिया गया है। कौन सा रीजन है? सारे बायोस्फीयर रिजर्व्स वर्ल्ड नेटवर्क में नहीं है इंडिया के, है ना, पता होगा आप लोगों को। तो पन्ना जो टाइगर रिजर्व है, है ना, वही अब बायोस्फीयर रिजर्व भी हो गया है, ठीक है। World network of biosphere reserve हो गया है, ऐसा कह सकते हैं। The state of the world's forest 2020 has been jointly released by, किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यूएनईपी और FAO, okay, United Nations Environment Programme और Food and Agriculture Organisation. Question number 32 देखिए, which of the following is not a site under Ramsar Convention? जितना भी रमसार साइट है आपको कम से कम पता होना चाहिए वो सब कि कौन सा किस स्टेट में है, है ना। तो इसमें से कौन सा रमसार साइट नहीं है? वेटलैंड हो सकता है बट ज़रूरी नहीं कि वो रमसार साइट भी हो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सुखना लेक, है ना। बाकी तीनों जो है वो रमसार साइट है। 2021 से 30 को आ, किस चीज़ का दशक घोषित किया है संयुक्त राष्ट्र ने? Ecosystem restoration, family farming, action on nutrition, eradication of poverty. तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option A, ecosystem restoration, okay. FAME scheme किससे संबंधित है? इजी क्वेश्चन, बताइए जल्दी से। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, है ना। इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड व्हीकल्स जो होते हैं, okay, faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles, इसका फुल फॉर्म होता है, okay. National action plan on climate change कब लॉन्च किया गया था? N A P C C, very important.
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2008। Okay, what is the urban population in India as a percentage of its total population as per census 2011? Urban population percentage बताना है बेसिकली आपको इसमें, है ना। अब अर्बनाइजेशन के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 31, है ना, 31 पॉइंट समथिंग है, 31 कम से कम याद रखिएगा। Which is the most urbanised state in India as per census 2011? सबसे ज़्यादा अर्बनाइज्ड शहर कौन सा है, राज्य कौन सा है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल या फिर गोवा? तो करेक्ट आंसर इसका होगा गोवा, ठीक है। As per the functional classification of towns, what kind of towns Jamshedpur, Hooghly, Bhilai etcetera can be classified into, है ना, किस तरह के शहर में क्लासीफाई कर सकते हैं? एक ही शहर, शहर जो है एक से ज़्यादा क्लासिफिकेशन हो सकता है, है ना, बट जो मोस्ट अप्रोप्रिएट होता है आपको वही ऑप्शन सही करना है। तो जमशेदपुर, भिलई ये सब मोस्टली क्या है, इंडस्ट्रियल टाउन्स है, ठीक है। Okay, in which category cities such as Varanasi, Pataliputra, Prayag can be classified into on the basis of evolution in different time periods, है ना। वो था आपका किस तरह का काम होता है उन शहरों में, और ये है किस टाइम पीरियड में ये सब शहर बसा है उस आधार पर। Again very easy, Varanasi, Pataliputra, Prayag सब काफ़ी पुराना टाउन है ये सब, है ना, तो एंशिएंट टाउन्स कैटेगरी में इसको रखा जाएगा। Which of the following can be considered a negative effect of urbanisation? शहरीकरण का नकारात्मक प्रभाव। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा D, easy again. Urban population percentage in Jharkhand as per 2011 census is, Jharkhand का अर्बन, अ, पॉपुलेशन आपको बताना है परसेंटेज। अगेन ये भी, अ, दशमलव में है, डेसिमल में है, ठीक है, लेकिन मैंने वहाँ पर राउंड करके आपको दिया था, ठीक है। तो 24%, अगेन ये भी 24 पॉइंट समथिंग है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 42 बताइए, अम-, अमृत मिशन जो है उसका पर्पस क्या है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, water supply connection देना, है ना, सीवर लाइन कनेक्शन ये सब देना, और भी उसमें काफ़ी सारे कंपोनेंट्स हैं, but water supply is one of them, ठीक है। निहाल सरीन किस खेल से संबंधित है? स्पोर्ट्स का कुछ क्वेश्चन देखते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चेस से संबंधित है। इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। Who were the joint winner of online chess olympiad 2020? Online chess olympiad में दो देश, दो देश संयुक्त रूप से विजेता हुए थे।
तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C, India and Russia. Backhand किस खेल से संबंधित है? इस तरह का क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता है, लास्ट टाइम वेलोड्रोम पूछा था। इजी है ये, ऑप्शन से शायद इजी बन जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, टेनिस से संबंधित है बैकहैंड, है ना, बैकहैंड शॉट होता है एक। Who has won French Open 2021 women's singles title? जैसे बीपीएससी में अभी वीमेंस सिंगल्स का पूछा था शायद लास्ट टाइम, है ना, यूएस ओपन जहाँ तक मुझे याद है, तो इस तरह से भी पूछता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना, बारबोरा क्रेजसिकोवा। ओके, थोड़ा डिफिकल्ट नाम है, याद रखिएगा। ओके, लेविस हैमिल्टन किस खेल से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अगर मेरा करंट अफेयर्स फॉलो कर रहे होंगे तो बहुत आसान क्वेश्चन है ये। मैं कई बार कई बार जो है इनके नाम पर एम्फेसिस किया हूँ। तो करेक्ट आंसर होगा फार्मूला वन या रेसिंग संबंधी अगर कोई ऑप्शन दिया हुआ रहेगा तो वही करेंगे, ठीक है, क्योंकि रेसिंग में भी कई तरह का गेम होता है। Okay, who has been named the captain of Wisden's all time one day international eleven, है ना, क्रिकेट से संबंधित एक क्वेश्चन है। विजडन जो है वो किसको ऑल टाइम एक दिवसीय एकादश का कप्तान बनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, कपिल देव को। ओके ओके, साइखोम मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। Okay, who is the chairperson of National Disaster Management Authority? Easy question ये भी अगेन, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, प्राइम मिनिस्टर, है ना। When did the government of India come up with National Disaster Management Plan, है ना, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान के साथ कब आया सरकार? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 2016 में, है ना। स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी किस सेक्शन के तहत सेटअप किया जाता है? ऐसे ही पूछा सकता है, Jharkhand state disaster management authority किस सेक्शन के अंतर्गत बनाया गया है? तो एक ही बात है, करेक्ट आंसर होगा इसका option C. Okay, section 14। Offences and penalties in DM act have been discussed under which section, है ना, अपराध और दंड का चर्चा किस सेक्शन में किया गया है? देखिए कोविड नाइन्टीन के बाद डीएम एक्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमेशा आप न्यूज़पेपर में पढ़ते होंगे डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत ये किया गया, इसको ये पनिश किया गया, ऐसा वैसा। तो कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस उसका याद रखिएगा, है ना। तो ये धारा इक्यावन से साठ है ना, इसमें ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज़ के बारे में दिया हुआ है और ये चैप्टर टेन में है, ठीक है।
Epidemic disease act was enacted in, ठीक है, ये बताइए, ये भी हमेशा न्यूज़ में रहता है। लास्ट टाइम इसमें ऑर्डिनेंस लाकर थोड़ा सा चेंजेस लाया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 1897। ओके, 1897 का है एपिडेमिक डिजीज एक्ट, काफ़ी पुराना एक्ट है। How many chapters and sections are there in DM act? Disaster management act में कितना चैप्टर और सेक्शन है? इसमें थोड़ा सा आपको डीप में जाने की ज़रूरत है, कंसिडरिंग कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है ये। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, 11 चैप्टर है और 79 सेक्शंस है, है ना। United Nations World Conference on Disaster Risk Reduction adopted Sendai framework in, Sendai framework कब अपनाया गया था? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, 2015 में। Okay, which of the following seismic zones of India represents the highest level of seismicity? भूकंप का सबसे ज़्यादा लेवल किस जोन में माना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, ओके, जोन 5 में, है ना। जोन 1 नहीं है, 2 3 4, अ, 5 है, 4 जोन है टोटल, है ना। तो जोन 5 में जो है हाईएस्ट लेवल है। Okay, second BIMSTEC disaster management exercise कहाँ पर हुआ था? तो करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन बी, उड़ीसा में, ठीक है। हाँ, पुरी में कंक्लूड हुआ था ये, हालांकि भुवनेश्वर में भी इनॉग्रेशन वगैरह हुआ था। तो ध्यान रखिएगा उड़ीसा ज़्यादा चांस है कि आपको स्टेट का नाम ही दिया हुआ रहेगा। Where is the National Institute of Disaster Management located? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, नई दिल्ली। ओके, अब कुछ पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट का क्वेश्चंस देखेंगे हम लोग। गिनी कोएफिशिएंट अगर 1 है तो इसका क्या मतलब आप समझते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, मतलब इनइक्वालिटी है बिल्कुल, है ना, असमानता है। 0 होगा, जितना कम होगा उतना ज़्यादा समानता है समाज में। ओके, इंटरनेशनल पॉवर्टी लाइन किसके द्वारा सेट किया जाता है? इजी क्वेश्चन है, पढ़ते होंगे आप लोग, डॉलर वन पॉइंट नाइन जीरो वाला, वर्ल्ड बैंक के द्वारा, है ना। Poverty and shared prosperity report ये कौन निकालता है? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option A, again World Bank. Which of the following committees is related with determining poverty line in India? कौन सा कमेटी जो है पॉवर्टी लाइन डिटर्मिनेशन से रिलेटेड है?
तो करेक्ट आंसर होगा, इजी है, अलग कमेटी है ना। P L F S periodic labour force survey दो दो सर्वे दो हज़ार अठारह उन्नीस अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितना बताया था? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 5.8 है ना। Labour force participation rate, unemployment rate, ये सब इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट भी है। Mismatch between available job and skill leads to which kind of unemployment, है ना। जैसा ज़रूरत इंडस्ट्री को, आपके पास वैसा स्किल नहीं है, तो किस तरह का बेरोजगारी कहलाएगा? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option A, okay, structural unemployment, है ना। इस तरह का क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। पीएम स्वनिधि स्कीम किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, है ना। जो लोन दिया जा रहा था दस हज़ार का, वो स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि के तहत, तो ये उसी से संबंधित है, ठीक है। What percentage of Indian population was poor in 2011-12 as per Tendulkar methodology? तो तेंदुलकर पद्धति के अनुसार आपको बताना है गरीबी 2011-12 में क्या था देश का। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, 21.9%, 22% भी दिया हो रहेगा अगर ऑप्शन में, तो उसको सही मानेंगे, ठीक है। What is India's rank in global multi dimensional poverty index? Again a very important rank. Correct answer इसका होगा ऑप्शन बी, है ना, सिक्सटी सेकेंड है, okay. Which of the following is wrongly matched? कौन सा गलत मिलान है बताइए। कब रिपोर्ट दिया वो दिया हुआ है, उस साल का वर्ष है ना, कब गठित हुआ समिति वो वर्ष नहीं दिया हुआ है। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, ओके, 1993 होता, 97 नहीं है ना। साइक्लिकल एंड फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट कहाँ पर ज़्यादा प्रिवेलेंट है, किस तरह के देशों में? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, है ना, विकसित देशों में, ओके। हाँ, क्योंकि वहीं पर जो है सो आपको फ्रिक्शनल यानी कि एक जॉब से दूसरा जॉब जॉब रहेगा तब तो लोग ये सब करते हैं ना, थोड़ा डेवलप्ड व्यवस्था रहेगा तभी। और साइक्लिकल भी बिजनेस ज़्यादा वहाँ पर होता है, बिजनेस डिपेंडेंट है ना, तो साइकिल का जो प्रभाव है बिजनेस साइकिल का वो भी ज़्यादा वहाँ देखने को मिलता है। अब जहाँ पर जॉब ही नहीं है या बिजनेस ही नहीं है वहाँ पर या इसका प्रभाव ही कम होगा, है ना। Okay, what is the minimum pension as per Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan Yojana? Minimum pension कितना इसमें दिया जाएगा?
तो करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन डी, तीन हज़ार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, which S D G goal mentions to end poverty in all its forms, है ना। सारा सत्रह याद रखिए, इसमें कभी भी पूछा जा सकता है ये सब। तो करेक्ट आंसर होगा पहला गोल, ठीक है, जो पहला गोल है उसी में दिया हुआ है to end poverty in all its forms. Okay, urban poverty पे कौन सा कमेटी बनाया गया था? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, हासिम कमेटी, है ना। Seasonal unemployment in India can be seen in the context of. Seasonal unemployment easy है, सीजन के हिसाब से एम्प्लॉयमेंट स्टेटस चेंज हो जाता है, है ना, कृषि क्षेत्र में। Okay, a former prime minister of which of the following countries has been conferred Padma Vibhushan in 2021? तो करेक्ट आंसर होगा जापान, है ना, शिंजो अबे जो वहाँ के पहले प्रधानमंत्री थे उनको दिया गया है इस बार। क्वेश्चन नंबर 76 बताइए, which Indian web series won the best drama series award at forty eighth international Emmy awards 2020? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option B, Delhi crime. Okay, Booker prize 2020 वाला किसको दिया गया है? अगेन इजी है, बहुत इंपॉर्टेंट प्राइज़ है, पढ़े होंगे आप लोग, डगलस स्टुअर्ट, है ना, शगी बैंक करके उनका एक बुक है, उसी के लिए इसको, इनको दिया गया है, ठीक है। शांति स्वरूप भटनागर अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, है ना, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में दिया जाता है Shanti Swarup Bhatnagar award. Seventy ninth question देखिए, दीपांकर घोष को हाल ही में किस अवार्ड से सम्मानित किया गया था? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option A, Prem Bhatia awards, है ना, जर्नलिज्म के फील्ड में दिया जाता है ये। वैसे भी आपसे पूछा जा सकता है प्रेम भाटिया अवार्ड्स किस क्षेत्र में दिया जाता है। ओके, ये बताइए फिफ्टी फिफ्थ ज्ञानपीठ अवार्ड किसको दिया गया था? तो करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन बी, अकिथम अच्युतन नाम्बूथरी, है ना, हाल ही में इनका निधन हो गया। ओके, क्वेश्चन नंबर 81 देखिए, which state has renamed a prestigious prestigious award given to personalities of classical music as Sunanda Samman? Sunanda Samman कहाँ इंस्टीट्यूट किया गया है?
तो करेक्ट आंसर इसका होगा ऑप्शन सी, उड़ीसा में, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 ये किसे मिला? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, है ना, दोनों को, ए और बी ऑप्शन जो है डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी और sustainable environment and ecological development society. Option B में जो है उनको इंडिविजुअल कैटेगरी में दिया गया, ऑप्शन ए में वो इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में, ठीक है। Young champions of the earth prize किसके द्वारा दिया जाता है? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, यूएनईपी, है ना। और इसमें विद्युत मोहन का नाम भी याद रखिएगा, इंडिया की तरफ से उनको दिया इस बार मिला था, ठीक है, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। Which state government received Digital India Award 2020 for innovation in pandemic category from President for work during lockdown? Question लंबा हो गया, लेकिन मुझे आपको बेसिकली बताना भी होता है तो इसीलिए लिख देता हूँ, है ना। बाकी एग्जाम में बिल्कुल शॉर्ट में आपको सिंपली दिया हुआ रहेगा, है ना। अलग अलग काफ़ी सारा राज्य को मिला है, इनफैक्ट तमिलनाडु को भी किसी कैटेगरी में मिला है, पर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बिहार, ठीक है। इनोवेशन कैटेगरी में, इनोवेशन इन पैंडेमिक कैटेगरी में बिहार का जो वर्क था उसको मिला है, ठीक है। और कुछ कैटेगरी में दूसरे राज्यों को भी मिला है। ओके, एक बार देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। लीलावती अवार्ड यह किसके द्वारा इंस्टीट्यूट किया गया है, है ना, स्थापित किया गया है? S E R B, science engineering and research board जिसको कहते हैं। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ए आई सी टी ई, है ना। तो ए आई सी टी ई के द्वारा इसको इंस्टीट्यूट किया गया है। बिम्स्टेक परमानेंट सेक्रेटेरिएट कहाँ पर स्थित है? तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा Dhaka, Bangladesh. Okay, who has recently been elected to UN advisory committee on administrative and budgetary questions? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D, okay, Vidisha Maitra. Okay, two billion kilometres to safety campaign ये किसका इनिशिएटिव है? तो करेक्ट आंसर इसका होगा option C, UN high commissioner for refugees, है ना, रेफ्यूजीज के लिए ही ये कैंपेन चलाया जा रहा है। Okay, Gavi is an international organisation related to, किस चीज़ से संबंधित है ये ऑर्गेनाइजेशन? ये बहुत न्यूज़ में रहा है पिछले डेढ़ साल में, I hope कि आपको अंदाज़ा लग गया होगा।
ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा वैक्सीन्स के लिए, है ना। पहले इसको बोला भी जाता था global alliance for vaccine and immunization. India will host the G twenty summit in, G twenty summit Bharat कब होस्ट करने वाला है? करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी, 2023 में। Okay, where is the headquarters of International Atomic Energy Agency located? इस तरह का स्टैटिक क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट होता है, कम से कम हेडक्वार्टर, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option A, Vienna, Vienna Austria. Which organisation was established as a result of Marrakesh agreement? Very easy. तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B, okay, World Trade Organization W T O. Question number 93 देखिए, which country recently rejoined the Commonwealth as fifty fourth member, है ना, बाहर निकल गया था, वापस ज्वाइन कर लिया है। तो करेक्ट आंसर इसका होगा option A, Maldives. Which of the following countries is a member of Shanghai Cooperation Organisation? Shanghai Cooperation Organisation का जो आठवां मेंबर है उसका नाम याद रखिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कजाकिस्तान मेंबर है, बाकी तीनों नहीं है। क्वेश्चन नंबर 95 देखिए, क्वाड का सदस्य कौन है, ये पूछा जा रहा है इन चारों में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जापान है, है ना, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और USA. Which is the only United Nations organ not to have headquarters in New York, है ना। यूनाइटेड नेशंस का जो ऑर्गन्स है वो सब न्यूयॉर्क में ही हेडक्वार्टर्ड है, बस एक को छोड़कर। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option C, okay, ICJ. Which was the host country for twelfth BRICS summit? BRICS और एससीओ, इन दोनों से सबसे ज़्यादा संभावना रहता है कि एक क्वेश्चन जरूर आएगा। ओके, रसिया होस्ट कंट्री था, है ना। Twentieth anniversary of SCO in 2021 is being observed as, किस वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है? तो करेक्ट आंसर इसका होगा option A, year of culture, है ना। क्वेश्चन नंबर 99 बताइए, which organisation brings out the corruption perception index? Again very important ये रिपोर्ट है या इंडेक्स का कह सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, Transparency International. Okay, okay, hundred question, what is India's rank in global innovation index 2020 of WIPO, World Intellectual Property Organization? Global innovation index again very important.
तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option B, forty eighth rank है इंडिया का। ओके, तो इस तरह से आज का हंड्रेड क्वेश्चन फिनिश हुआ। तो अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा और अगला जो टेस्ट होगा वो आपका नेक्स्ट संडे फिर से, और ज्योग्राफी का होगा, Paper वन का जो ज्योग्राफी पोर्शन है, है ना, चारों सेक्शन रिवाइज करके आइएगा अगर आप इस सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं तो, है ना, और पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं आपसे वीडियो एनालिसिस में। Okay, thank you.